हाँ, मैं राजू शोभा से बहुत प्यार करता हूँ, तभी तो इमोशनल होकर मैंने टिकट लिया था।
डैड, थोड़ा सा और इमोशनल हो जाइए और लौटा दीजिए ना इनका टिकट।
यानी कि डबल इमोशन। नीरज, मैं एक बिजनेसमैन हूँ और बिजनेस में ज्यादा इमोशनल नहीं होते।
हमारी फूफी हमेशा कहा करती थी कि प्यार में बिजनेस नहीं देखा जाता।
साहब जी, साहब जी, जरा हम दोनों को देखेंगे, हम दोनों के फेस को देखेंगे, ये देखेंगे, ये देखेंगे। साहब जी, हमको घर की कितनी जरूरत हुई, प्लीज वो टिकट हमको देंगे।
नहीं, टिकट तो मेरा है, मैं कैसे दे सकता हूँ?
इसीलिए मैंने कहा था बेड़ा गर्क हो गया, सारी इंपॉर्टेंस इसे मिल रही है। अगर मैं इसे बुद्धू बनाकर इसके पास टिकट नहीं भेजता तो ये इंपॉर्टेंस मुझे मिलनी थी, लेकिन अब तो मेरी कोई वैल्यू नहीं। मेरा अपना पुत्र मेरी बात नहीं मान रहा।
क्यों मानूं मैं?
क्योंकि पुत्र तू एक अच्छा इंसान है।
अच्छा इंसान हूं बीजी, लेकिन बेवकूफ तो नहीं हूं ना।
तो बन जाना बेवकूफ।
जी?
मेरा मतलब है बेवकूफ मत बन। राजू और शोभा की टिकट वापस करने में ही तेरा डॉक्टर है।
अगर मैंने ये टिकट दे दूं तो क्या मुझे इसी वक्त मेरे पांच हजार रुपए मिलेंगे?
अ, मैं दूंगी।
लेकिन नमो, मैं तुम्हें अपना नुकसान नहीं करने दूंगा। तुम्हारे लिए, तुम्हारे बच्चों के लिए लेना चाहता हूं मैं ये घर, तभी तो जाकर अपना नाम टिकट पर करवा लिया मैंने। हाँ, और अभी जा रहा हूं मैं इनाम में जीता हुआ घर लेने। नमो, ऊपर से मेरा टिकट तो ले आना।
मुझे क्या पता आपने कहाँ रखा है अपना टिकट।
क्यों, तुमने मेरी काली पैंट की जेब से टिकट नहीं निकाला?
काली पैंट? हाय, वो तो हमने धो दी थी।
है, टिकट समेत धो दी।
जानबूझकर, जानबूझकर तुमने ऐसा किया। चल कुकड़ी, जाओ अब तू ही सुखा के ला टिकट।
टिकट क्या, वो पैंट भी कब की सूख गई है, मैंने तो धोबी को दे दी इस्त्री वास्ते।
हाँ? आज धोबी की शादी हुई, फिर वो गांव जाएंगे दस दिन के लिए।
क्या? और अगर सात दिन के अंदर अंदर हमने ये इनाम क्लेम नहीं किया तो ये घर अगले नंबर के टिकट वाले को दे दिया जाएगा।
अब क्या होगा?
बीबी जी, आप जेब खाली करके नहीं डाल सकती थी पैंट धोने को?
पैंट धोने से पहले तू जेब चेक नहीं कर सकती थी क्या?
बारात आ गई।
कैसी बारात?
तुम सब बाराती बनकर नाचने लगोगे जब इस दूल्हे की शक्ल देखोगे। दिखाओ अपनी शक्ल।
हाँ हाँ, ये देखो।
धोबी?
हाँ, वो कहा है ना कि आज हमारी शादी है, इस खुशी में हम अपने छुटके भैया को बोले रहे कि वो बारात में साहब जी का काला पैंट पहन के नाचे, लड़की वालों पर अच्छा इंप्रेशन पड़ेगा। और फिर जब हम सेहरा बांध के तैयार हुए तो वो हमारी नजर उतारने के लिए जब पैंट की जेब में हाथ डाला, साहब जी की काली पैंट की जेब में, तो जानो तो वो कहाँ निकला?
लॉटरी का टिकट?
हाँ, अब हम उनका बोले रहे कि ये टिकट जाके साहब जी के घर दे आओ, पर वो ससुरे को आपका घर ही नहीं मालूम था और कोनो के पास टाइम नहीं था, बस हम ही थोड़ा free था, तो हम चल आए आपका ये टिकट लौटाने।
अरे अरे, पापा जी को क्यों दिया मेरा टिकट?
अरे हम का दे दिए हैं, वो तो पापा जी हमसे छीन लिए हैं। अच्छा अब हम चलते हैं, हमारी शादी का मुहूर्त निकला जा रहा है। जय राम जी की।
जय राम जी की।
एट लास्ट टिकट हमको मिलेंगे।
तू काहे खुश होकर इतना नाच रहा है? घर तो साहब जी को ही मिलेगा ना।
तभी तो मैंने टिकट लिया ना। अगर नुकसान होता तो वो मेरा होता, क्योंकि पैसे तो तुम्हें मिल गए, नुकसान तो तुम्हारा हो ही नहीं सकता। अगर कुछ हो सकता था तो वो था फ़ायदा।
हम कुछ समझेंगे नहीं साहब जी।
समझ में तो मेरी भी नहीं आ रहा कि सडनली ये विलन हीरो का डायलॉग कैसे बोलने लगा।
<laughs> धनोआ खानदान में कोई विलन नहीं है पापा जी। हाँ, कॉमेडी तो हर कोई कर लेता है, मैंने भी थोड़ा सा मज़ाक कर लिया। और सबसे मज़े की बात यह है कि टिकट अब भी राजू के नाम पर है।
मतलब मतलब तूने टिकट अपने नाम करवाया नहीं था?
करा लेता तो शायद इनाम नहीं जीतता।
बिल्कुल ठीक कहा आपने, ये इनाम तो राजू शोभा के नाम ही लिखा था, इसीलिए तो राजू के नाम का टिकट जीत गया।
और जीतते ही ये दोनों बन गए पुतले।
फ्रीज हो गए दोनों खुशी के मारे।
वो चले हो हिलो और पाँव छुओ अपने बड़े भाई के।
अब आप देखेंगे साहब जी, हम दोनों अपने नए घर से रोज सुबह सुबह कैसे ड्यूटी पर आएँगे? एट एट ओ क्लॉक शार्पली।
आठ बजे? तब तो तुम दोनों को चार बजे घर से निकलना पड़ेगा।
चार बजे का है पापा जी?
क्योंकि चार घंटे लग जाएँगे तुम्हारे घर से जहां तक पहुंचने के लिए। दो दिन पहले मैंने लॉटरी की दुकान से पता किया था, तुम्हारा जीता हुआ सपनों का घर शहर से बाहर है, अलीबाग में।